पर्मा इकादशी दोगजार थेज इंग्याराय बारा अगरस्त नोट करने सही डेट पारण का समय आज जर्म करेंगे एक काम आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे साल दोगजार थेज में अधिक मास के क्रिश्ण पक्स की पर्मा इकादशी कवरत कब हैं पूजा वपारण का शुब मूरत पूजा विधी और इकादशी के दिन किये जाने वाले कुछ खास अपायों के बारे में हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका आपके अपने चैनल उपचार नुस्खे में पंचांग के अनुसार अधिक मास के क्रिश्ण पक्स में आने माने इकादशी को परम, पर्मा, कमला या पुरुशोत्तमी इकादशी भी कहते हैं मानेता है कि इस दिन भवान विश्णों की पुजा परने से दुरलब सिद्यों की प्राप्ती और दुख दरिद्रता का नाश होता है शास्त्रों के अनुसार परम इकादशी का वरत पांच जिन तक करने का विधान है आईए जानते हैं साल 2023 में शावान दिकमास की परमा इकादशी वरत की सही तिथी पुजा पर शुब मुरत पुजा विधी और इस दिन के जाने मने महाउपाई क्या है परमा इकादशी शुब मुरत 2030 साल 2013 में परमाहिक आदशी कवरद 12 अगस्त शनिवार को रखा जायेगा एक आदशी तिथी प्रारम भूगी 11 अगस्त प्रातकार पांच बचकर 6 मिनट पर आदशी तिथी समापतो होगी 12 अगस्त प्रातकार 6 बचकर 31 मिनट पर प्रमा एकादशी पूजा विधी, अधिक मास की परमिकादशी के दिन प्राते स्नान के बाद वरत का संकल पिलेकर पूजा इस्थन पर भगवान विश्णु जी की प्रतिमा स्थापिक कर पंचुप चार विधी से पूजा करें, प्रतिमा के सामनी शुद्धगी का दीपक ज चिलाया और भगवान विश्णु का तिलक कर उन्हें पीले पुश्प अर्पित करें, इसके बाद अन्य सभी सामकरी अर्पित करें और धोग लगाएं, भोग में तुलसी के पते जरूर नाने, इसके बाद एकादशी व्रत कता का पार्ट ये श्रवन कर आर्थी करें, श्रीमन भावद गीता का पार्ट करने से अक्षयपुन्डी की प्राप्ति होती है, इस दिन पूजा के बाद जरूरत मंदों को भूजन करवाएं और दान दें, आज के दिन विद्या, अन्य भूमी तिथा गौधान करना बहुत ही शुब होता है, इस एकादशी का व्रत पुरुशोत्तम मास्ट में आता है, इस दिन लक्षमी विष्णु मंदिन में दीबदान करने से विशेश्वन की प्राप्ति होती है, एकादशी के दिन सुबह सरान के बाद सोड़े देव को जल चणाए और प्यासी लोगों को जलका दान करे, आज के दिन गाए को चारा प्याना शुब होता है, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये सबी जानकारियां पसंद आई हों, तो आप उपचार्ण उसके चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेयर करना ना भूलें